Hello students, myself Vineet Gangwal और मेरे साथ हैं योगेश मालो सर।
हेलो स्टूडेंट्स,
हम दोनों ALLEN पर Chemistry के सीनियर faculty हैं और मेडिकल कोर टीम मेंबर हैं। ALLEN ने फिजिक्स, Chemistry, बायोलॉजी की टी ट्वेंटी सीरीज़ लॉन्च की थी। उसमें सब्जेक्ट वाइज डिफरेंट यूनिट्स के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन के थ्रू NEET के सिलेबस का फास्ट रिवीजन करवाया था। इसका रेस्पॉन्स हमें स्टूडेंट्स की तरफ से बहुत अच्छा मिला। अब लास्ट के जो कुछ दिन बचे हुए हैं उसमें Chemistry सब्जेक्ट कैसे रिवाइज करा जाए, इसको आज हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन मैं मालो सर आपसे पूछना चाहूँगा कि Chemistry में अब एनसीईआरटी को किस तरह से रिवाइज करना चाहिए।
NEET के लास्ट फाइव इयर्स के पेपर्स का एनालिसिस देखें तो NEET में बायो के साथ साथ Chemistry से भी एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Organic Chemistry and inorganic Chemistry के थ्योरेटिकल टॉपिक और इंफॉर्मेशन बेस्ड टॉपिक्स को आपको एनसीईआरटी से रिवाइज करना है। ऑर्गेनिक Chemistry का लास्ट का part biomolecule, polymer, Chemistry in everyday life, separation and purification को आपको एनसीईआरटी से रिवाइज करना है। इनऑर्गेनिक Chemistry में blocks, S block, P block, D block and metallurgy. Physical Chemistry में सरफेस Chemistry को आपको एनसीईआरटी से रिवाइज करना है। एनसीईआरटी के इन टेक्स्ट क्वेश्चंस और सॉल्व एग्जांपल्स को भी आपको वापस से सोल्व करना है। अब मैं गंगवाल सर से क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि Chemistry के थ्री पार्ट्स में से एक पार्ट फिजिकल Chemistry को स्टूडेंट्स कैसे रिवाइज करें।
तो बच्चों, जैसे आप जानते हैं physical Chemistry conceptual and numerical based part है। इसमें थ्योरी के साथ साथ न्यूमेरिकल प्रैक्टिस पर भी ज़्यादा ध्यान देना होता है। तो न्यूमेरिकल प्रैक्टिस जो आपने साल भर की है वही अब काम आएगी। तो लास्ट में आपको अब एक्स्ट्रा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है। आपने जो पहले क्लासरूम नोट्स तैयार कर रखे हैं उसमें से सॉल्व एग्जाम्पल और फॉर्मूले आप देख सकते हैं। साथ ही साथ एग्जाम में मैं कहना चाहूँगा कि चारों ऑप्शंस को एक बार ज़रूर देखें, स्पेशली जब न्यूमेरिकल वाला पार्ट है। अगर दी गई वैल्यूज़ में डिफरेंस बहुत ज़्यादा है तो आप अप्रॉक्सीमेशन से कैलकुलेशन करके क्वेश्चन को फास्ट सॉल्व कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन मैं मालो सर आपसे पूछना चाहूँगा कि ऑर्गेनिक Chemistry में जो जनरल ऑर्गेनिक Chemistry पार्ट टू, जिसे जी ओ सी टू कहते हैं, जो इम्पोर्टेंट भी है, तो उसको किस तरह से रिवाइज करा जाए?
GOC two basically reaction based part है और इम्पोर्टेंट पार्ट है। इस पार्ट से neet में मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आपको ऑर्गेनिक रिएक्शंस को याद नहीं करना होता है, आप रिएक्शन का मैकेनिज्म समझें और उस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करें। आप GOC 2 में सीक्वेंस बेस्ड क्वेश्चंस और कन्वर्जन बेस्ड क्वेश्चंस का भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। GOC 2 में नेम रिएक्शन से भी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। For example Wurtz reaction, haloform reaction, aldol condensation, Claisen condensation और, अ, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन। तो जितने भी नेम रिएक्शन हैं उन सभी को आपको रिवाइज करना है। आपको रिएजेंट्स के फंक्शन भी याद रखने होते हैं, कौन से रिएजेंट का फंक्शन क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मैं गंगवाल सर से पूछना चाहता हूँ कि Chemistry का जो लास्ट पार्ट बचा हुआ है इनऑर्गेनिक Chemistry, उसको लास्ट टाइम में स्टूडेंट्स कैसे रिवाइज करें?
तो बच्चों, जैसा इनऑर्गेनिक Chemistry में कंसेप्चुअल एंड इंफॉर्मेटिव दोनों ही पार्ट होते हैं। इसमें specially periodic table, chemical bonding, coordination compound, ये कंसेप्चुअल टॉपिक हैं। तो इसमें एनसीईआरटी बुक में जो एक्सेप्शन एक्सप्लेन की हैं वही सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, उनको याद रखना है। इसके अलावा S block, P block, D block, F block and metallurgy, इसमें इंफॉर्मेटिव पार्ट ज़्यादा है, तो लास्ट टाइम पर एक बार इनको ज़रूर आप पढ़कर जाएं। इनऑर्गेनिक Chemistry में एनसीईआरटी में जो टेबल्स दी हुई हैं उसमें जो डाटा एक्सप्लेन किए हुए हैं या जो एग्जाम्पल एक्सप्लेन किए हैं उन्हीं पर मेनली फोकस करना है। और साथ ही साथ neet के एग्ज़ाम में अगर देखें तो इनऑर्गेनिक Chemistry से कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, इंफॉर्मेशन वाले क्वेश्चन कम ही आते हैं। अब एक लास्ट क्वेश्चन मैं मालव सर आपसे पूछना चाहूँगा कि जब कुछ ही दिन बचे हैं तो क्या लास्ट टाइम पर हमें Chemistry में कोई नया स्टडी मटेरियल या कोई बुक रेफर करनी चाहिए?
मेरा मानना है कि अभी तक आपने जो भी क्लास नोट से पढ़ा हो या जो आपने, अ, स्टडी मटेरियल पढ़ा हो, लास्ट टाइम आपके लिए उसी को रिवाइज करें। अब नया आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। आप लास्ट टाइम में neet के प्रीवियस ईयर के पेपर्स को सोल्व कर सकते हैं। Chemistry के टॉपिक्स को आप वेटेज वाइज भी रिवाइज कर सकते हैं। neet में जिन टॉपिक से क्वेश्चंस अधिक पूछे जाते हैं उनको आप रिवाइज करने में अधिक टाइम दें, और जिन टॉपिक से neet में क्वेश्चंस कम पूछे जाते हैं उनको रिवाइज करने में आप कम टाइम दे सकते हैं। बट आपको सभी टॉपिक रिवाइज करना है। आपको neet के सिलेबस के सभी टॉपिक्स को रिवाइज करना है, क्योंकि neet में क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है।
तो बच्चों, जैसा मालव सर ने कहा, लास्ट टाइम पर आपको अब कुछ भी नया पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने आप पर कॉन्फिडेंस रखिए कि आपने जो साल भर तैयारी की है वो लास्ट टाइम पर ज़रूर काम आएगी। और ये तभी होगा जब आप अपने आप को रिलैक्स रखें, कूल माइंड के साथ पेपर देने जाएं। Wish you all the best for NEET.
Best of luck.